Handball. एक, पेनाल्टी थ्रो शब्द किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन ए बास्केटबॉल एवं हैंडबॉल, बी हैंडबॉल एवं वाटर पोलो, सी वॉलीबॉल और हैंडबॉल, डी फुटबॉल एवं वाटर पोलो। तो पेनाल्टी थ्रो की बात है, थ्रो तो हाथ से ही करेंगे। अब इसमें ऑप्शंस के अनुसार ऑप्शन बी हैंडबॉल और वाटर पोलो, इन दोनों में पेनाल्टी थ्रो का इस्तेमाल किया जाता है। याद रखें, पेनाल्टी स्ट्रोक का इस्तेमाल हॉकी में होता है, पेनाल्टी किक का इस्तेमाल फुटबॉल में होता है। और थ्रो की बात आए तो पेनाल्टी थ्रो हैंडबॉल और वाटर पोलो में होता है। दो, हैंडबॉल के खेल में एक वक्त में कोर्ट में गोलकीपर सहित एक टीम के कितने खिलाड़ी मौजूद हो सकते हैं? ए सात, नौ, छ, आठ। तो हैंडबॉल के खेल में एक वक्त में कोर्ट के अंदर गोलकीपर सहित अगर देखा जाए तो सात खिलाड़ी मौजूद हो सकते हैं, एक गोलकीपर और छह फील्ड प्लेयर। तो यहाँ पर हैंडबॉल के कुल खिलाड़ियों की संख्या चौदह होती है, जिसमें छह कोर्ट खिलाड़ी होते हैं, एक गोलकीपर, सात सब्स्टिट्यूट होते हैं। इस खेल में एक वक्त में कोर्ट में गोलकीपर सहित सात खिलाड़ी होते हैं। खेलने वाले कोर्ट का लंबाई चौड़ाई चालीस गुने बीस मीटर होता है, गोल की ऊंचाई दो मीटर और चौड़ाई तीन मीटर होता है। अच्छा, इसमें टोटल खिलाड़ियों की संख्या चौदह है और वाटर पोलो में टोटल खिलाड़ी की संख्या तेरह है। खेलने वाले खिलाड़ियों की संख्या उसमें भी सात है और हैंडबॉल में भी सात है। बस वाटर पोलो में सब्स्टिट्यूट प्लेयर छः है, जबकि इसमें सब्स्टिट्यूट प्लेयर हैंडबॉल में सात है। ये याद रखना है। हैंडबॉल टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? आठ, दस, बारह, चौदह। तो ऑप्शंस के अनुसार यहाँ दिया हुआ है तो चौदह हो जाएगा ऑप्शन डी। चार, हैंडबॉल खेल क्षेत्र की क्या माप होती है? तो हैंडबॉल का तो चालीस गुने बीस मीटर होता है, ऑप्शन डी। निम्नलिखित का सही मेल करना है। तो बास्केटबॉल ग्राउंड जो होता है वो अट्ठाईस गुने पंद्रह मीटर होता है, हैंडबॉल चालीस गुने बीस होता है और खो खो उनतीस गुने सोलह दिया है। अब ये चेंज हो चुका है, सत्ताईस सोलह हो गया, इसको ध्यान रखेंगे, लेकिन इसके अनुसार ऑप्शन ए हो जाएगा।
छः, महिलाओं के लिए Handball का अधिकतम वजन क्या होगा? अधिकतम वजन पूछा है। 300 ग्राम, 400 ग्राम, 500 ग्राम, 600 ग्राम, तो इनमें से कोई नहीं होगा। महिलाओं के लिए Handball का अधिकतम वजन 375 ग्राम होगा। अधिकतम पूछा गया है, 375 ग्राम अधिकतम होगा। अच्छा, इसकी, इसके बॉल की परिधि जो होगा वह छप्पन सेंटीमीटर होगा, जबकि पुरुष के Handball का अधिकतम वजन 475 ग्राम और परिधि 60 सेंटीमीटर होगा।